प्रश्न नंबर दो वृत्त x square plus y square minus nine x minus six y plus eight is equal to zero के द्वारा निर्देशांक अक्षों कोऑर्डिनेट एक्सिस से काटे गए अंतःखंड का आ, मान ज्ञात कीजिए। तो बच्चों प्रश्न नंबर दो हम कर रहे हैं और प्रश्न को आप ध्यान से पढ़िए। उसमें वृत्त का समीकरण दिया है, वृत्त दिया है हमें, जो दिया गया वृत्त है वो है x square plus y square minus nine x minus six y plus eight is equal to zero. ये वृत्त का समीकरण है और आपको इस प्रश्न में पूछ रहा है कि ये वृत्त एक जो है इसके द्वारा अक्षों से, एक्स अक्ष से और वाई अक्ष से काटे गए अंतःखंड की लंबाई, अंतःखंड का पता लगाना है। यदि मैं चित्र बनाकर आपको समझाऊं तो जो और ज़्यादा स्पष्ट होगा। ये वृत्त है और ये वृत्त अक्षों को काटता है, एक्स अक्ष को काटता है और वाई अक्ष को काटता है। ये मूल बिंदु है और जो अंतःखंड है ये ये है, इसकी लंबाई का आ, पता हमें लगाना है। पी क्यू कितना होगा और ये आर इसको कह दे रहा हूँ, इसको एस, यानी पी क्यू की वैल्यू पूछ रहा है और आर एस की वैल्यू पूछ रहा है, जबकि वृत्त का समीकरण आपके सामने प्रश्न में दिया हुआ है। अब आप दिमाग लगाइए कि चूंकि ये जो दिया गया वृत्त है वो एक्स अक्ष को कट कर रहा है पी और क्यू पर, तो निश्चित रूप से जो वृत्त होगा किसी रेखा को दो बिंदु पर काटेगा। ध्यान रखिएगा कि कोई भी वक्र, दुनिया का कोई भी वक्र किसी रेखा को यदि काटता है तो केवल और केवल दो बिंदु पर काटता है। यहाँ दो बिंदु P और Q है और उनके आ, उनकी दूरी हमें निकालना है। और एक्स अक्ष को काटता है तो एक्स अक्ष के लिए निश्चित रूप से हम y बराबर जीरो सोचते हैं, क्योंकि x अक्ष पर y coordinate zero होता है। समीकरण नंबर एक में y की वैल्यू जीरो रख देंगे तो समीकरण कैसा होगा, एक्स स्क्वायर प्लस ये जीरो, y के जगह जीरो माइनस नाइन एक्स और y के जगह जीरो माइनस जीरो और प्लस एट बराबर जीरो, यानी x square minus nine x plus eight बराबर जीरो मिल रहा है। ये समीकरण नंबर दो मिला जो एक्स अक्ष को काटने के कारण हुआ। और आपको ये दिखाई दे रहा है स्पष्ट रूप से कि ये वर्ग समीकरण है, इसके दो मूल हैं x1 और x2। तो निश्चित रूप से P के जो निर्देशांक होंगे वो x1 zero होंगे और Q के निर्देशांक x2 zero होंगे। और PQ की दूरी जो होगी वो x2 minus x one होगी। यानी मूल हमको इस वर्ग समीकरण के दो मालूम है, तो मूलों का योग आपको मालूम है x1 plus x two is equal to minus b upon a होता है। यहाँ b की वैल्यू माइनस नाइन है तो minus minus plus nine upon one. और मूलों का जो गुणनफल है, जो टेंथ क्लास में आपने अल्फा बीटा के रूप में पढ़ा था, यहाँ आप x1 x2 देख रहे हैं। तो मूलों का जो गुणनफल है आपने देखा था वर्ग समीकरण में c बटे ए, यहाँ c की वैल्यू एट है और एक्स स्क्वायर के सामने a का मान वन है, तो ये नाइन मिल रहा है हमको, ये आठ मिल रहा है। और जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ से O से Q की दूरी x2 है और O से P की दूरी x1 है, तो PQ जो अंतःखंड है x अक्ष से जो वृत्त एक काट रहा है उसकी लंबाई x2 two minus x one है। यानी x2 two minus x one की जो वैल्यू हम निकालना चाहते हैं, तो आपको मालूम है अलजेब्रा में कि अल्जेब्रिक फॉर्म में कि प्लस मालूम हो, मल्टीप्लाई मालूम हो दो क्वांटिटी का, तो वो x1 one plus x two का whole square minus four x one x two होता है। और इस कैलकुलेशन को यदि हम आगे बढ़ाते हैं तो x1 one plus x two की वैल्यू कितनी है, नाइन। तो nine square minus four x one x two, मूलों का गुणनफल कितना है, आठ। तो x two minus x one ही एक्स से काटे गए अंतःखंड की लंबाई है, x two minus x one, तो रूट ओवर नाइन का स्क्वायर इक्यासी और आठ चौक बत्तीस, तो इक्यासी में से बत्तीस घटाएंगे तो उनचास, फोर्टी नाइन। देखिए ग्यारह में से दो गया नौ, सात में से तीन गया चार, फोर्टी नाइन यानी सेवन यूनिट्स पी क्यू की लेंथ होगी। तो बच्चों आपने देखा कि यदि हम अंतःखंड प्राप्त करना चाहते हैं एक्स अक्ष से तो y बराबर जीरो हमने रखा। और यदि मैं आर एस प्राप्त करना चाहता हूँ, आर एस की लंबाई दूसरा अंतःखंड y अक्ष से है, तो y अक्ष के लिए x is equal to zero होगा।
वहाँ x coordinate zero होगा, जैसे x अक्ष पे y coordinate zero होगा। तो इस समीकरण नंबर एक में हम x के जगह ज़ीरो रखेंगे तो zero plus y square minus zero, ये जो नौ एक्स ज़ीरो हो जाएगा, माइनस छः वाई प्लस एट बराबर ज़ीरो। तो वर्ग समीकरण कैसे मिलेगा? Y square minus six y plus eight is equal to zero. और नो डाउट कि इसके जो ये भी एक वर्ग समीकरण है, इसके भी दो मूल होंगे, वर्ग समीकरण के दो मूल होते हैं, तो मैं मान रहा हूँ y1 और y2। तो मूलों का जो गुणन योगफल है y y one plus y two यहाँ मिल रहा है माइनस बी बटे ए से सिक्स अपॉन वन, जैसे यहाँ कहते हैं माइनस बी अपॉन वन यानी सिक्स। और मूलों का जो गुणनफल है y one into y two वो है सी अपॉन ए, तो सी की वैल्यू इस इक्वेशन में एट है, एट अपॉन वन तो एट ही आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आर एस अंतःखंड है, वाई एक्स से काटा गया अंतःखंड, उसकी जो लंबाई होगी वो y two minus y one होगी। आप देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी वाई टू है, ओ पी की वैल्यू वाई टू है और ओ आर की वैल्यू वाई वन है, एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो है। तो वाई टू में से वाई वन को घटाएंगे तो आर एस की लेंथ का हमें पता लग जाएगा। और हमें इस समीकरण से x बराबर ज़ीरो रखने पर मूलों का योगफल छः मालूम है, तो नो डाउट कि इसी तरह का कैलकुलेशन करना पड़ेगा हमें कि y1 plus y two का whole square minus four y one y two, और इसका आ, मूलों का योगफल आपको छः मिला है, छः का स्क्वायर माइनस फोर और मूलों का जो गुणनफल है y one into y two की वैल्यू कितनी मिली है आठ। तो इस कैलकुलेशन को यदि हम आगे बढ़ाते हैं तो ये छत्तीस माइनस बत्तीस, छत्तीस में से बत्तीस गया तो रूट फोर और रूट फोर यानी टू इकाई ये आर एस की लंबाई होगी। तो पी क्यू की लंबाई हमें मिली इस प्रश्न में सात यूनिट्स और आर एस की जो लंबाई है वो दो यूनिट्स इकाई मिली है, जो इस वृत्त द्वारा एक्स अक्ष से और वाई अक्ष से काटे गए अंतःखंड की अंतःखंडों की इंटरसेप्ट कहेंगे, intercept on the x axis, intercept on the y axis की वैल्यू सेवन यूनिट्स और टू यूनिट्स आपको पता लग रहा है। उसका तरीका यही हो सकता है।